हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। TATA मोटर को दोस्तों अभी तक की सबसे बड़ी मेगा ऑर्डर यहाँ पे मिल चुकी है। सो जरूर अगर आप चाहो तो इस वीडियो को स्टडी कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक मल्टी बैगर स्टॉक के बारे में। यस, बहुत ही कमाल का मल्टी बैगर स्टॉक है। ऑलरेडी शानदार रिटर्न हम लोगों को यहाँ पे ये दे चुका है। एंड ऑब्वियसली बाजार की फिलहाल की सिचुएशन दबाव वाली है, तो इसीलिए ये इतना अच्छा स्टॉक भी हम लोग यहाँ पे अगर चेक करें तो टॉप लेवल से आप लोगों को 30% डिस्काउंट के ऊपर मिल रहा है। दोस्तों किसी फ़ोन के ऊपर डिस्काउंट मिलता है तो आप खुशी-खुशी खरीद लेते हो, बट किसी स्टॉक के ऊपर डिस्काउंट मिल रहा है तो हर व्यक्ति, हर रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे मार्केट से दूर भाग रहा है। यही मेंटालिटी हमेशा रिटेल इन्वेस्टर को मार्केट में सक्सेसफुल होने नहीं देती है। सो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले एक ऐसी कंपनी के बारे में जो कि फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, मैनेजमेंट बहुत ही कमाल का है, राइट। बहुत सारे पॉजिटिव फैक्टर आप लोगों को इस कंपनी में देखने को मिलेंगे। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि कंपनी कि यहाँ पे मतलब गिरावट मतलब क्या कि बाजार में प्रेशर है इसलिए नीचे। अभी बाजार में प्रेशर ही नहीं था, ये तो रॉकेट की तरह भाग रहा था, भाग रहा था, भाग रहा था और सिर्फ भाग ही रहा था। एंड आगे भी दोस्तों बाजार कोई खत्म नहीं होता है, आगे जब बाजार रॉकेट की तरह वापस भागेगा ये तो सुपर डुपर रॉकेट की तरह हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा। सो डेफिनेटली ऐसे सिचुएशन में अगर आप इस कंपनी में एसआईपी करके रख लेते हो, एक दो एक दो क्वांटिटी खरीद के रख लेते हो लॉन्ग टर्म के लिए, तो फिर आप लोगों को जब बाजार ऊपर जाएगा तब आपको उसका फायदा मिलेगा। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं कंपनी के कुछ रिकॉर्ड के ऊपर, राइट। अभी ये देखिए जो लाल निशान देखने को मिल रहा है, अ, मतलब ये देखिए अभी एक दिन का रिटर्न देखिए कितना है, दो सवा दो परसेंट माइनस चल रहा है। एक हफ्ते में जिसने नि-, निवेश किया होगा डेढ़ परसेंट नुकसान में होगा, एक महीने वाला दो परसेंट के आसपास कमा रहा होगा, तीन महीने में जिसने इन्वेस्ट किया होगा दस परसेंट नीचे चला गया इसका स्टॉक, छः महीने वाले अठारह परसेंट तक नीचे चला गया, फर्स्ट जनवरी से लगभग बीस परसेंट की गिरावट। एक साल जिन्होंने निवेश करके रखा है आज भी इतनी गिरावट के बावजूद सत्रह परसेंट उनको यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। दो साल वाले पचास परसेंट का रिटर्न उनको मिल रहा है, तीन साल वाले वन एटी थ्री परसेंट के रिटर्न्स पे है। आज भी इतने टॉप लेवल से तीस चालीस परसेंट डाउन होने के बावजूद भी चार साल वाले वन फोर्टी फाइव परसेंट के रिटर्न, पाँच साल वाले लगभग चार सौ परसेंट के रिटर्न्स। ये चार सौ नहीं थे, ये इनफैक्ट पाँच सौ परसेंट के ऊपर थे, बट जैसे मैंने आपको बताया कि मार्केट नीचे आएगा तो ये जो बड़े रिटर्न्स है वो भी तो कम हो जाते। दस साल तो अभी तक हुआ नहीं है।
सो दोस्तों ये जो डेटा है, इतना ही डेटा हम लोग को बहुत कुछ चीज़ें बयां कर देता है। क्या बयां कर देता है कि अगर आपको नुकसान हो रहा है तो डेफिनेटली 100 एंड 210% आप बिल्कुल शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर, आपने जस्ट अभी अभी इन्वेस्ट किया होगा। जिसने भी इस कंपनी में एक साल इन्वेस्ट किया है, दो साल इन्वेस्ट किया है, तीन किया है, चार है या फिर पाँच साल से इन्वेस्टेड है, राइट। हाँ, भले उनके रिटर्न्स कम हो, वो लॉस में नहीं है। लॉस में कौन है इस कंपनी में? यस, जिसने अभी अभी इन्वेस्ट किया है वही लोग यहाँ पे कह रहे होंगे कि सर ये कंपनी खराब है, नुकसान देखने को मिल रहा है। फॉर एग्जांपल दस हज़ार लगाया होगा तो दस हज़ार के नीचे सिर्फ ये अभी के शॉर्ट टर्म वाले, हम कह सकते हैं एक साल वाले भी जिन्होंने होल्ड किया है उनको भी सत्रह परसेंट है। मतलब एक साल से कम, शायद से आपने एक महीना होल्ड किया होगा, चार महीना, पाँच महीना, छः महीना, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बहुत ही शॉर्ट टर्म आपने होल्ड किया है, इसीलिए आप इस कंपनी को यहाँ पे बोल रहे हैं कि देखिए रिटर्न नहीं बन रहे हैं। पर जो लोग लॉन्ग टर्म में है वो तो बहुत अच्छा कमा रहे हैं, राइट, एंड आगे भी कमाएंगे। सो ये इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे जो अभी का फेज है ना, जो मार्केट में चल रहा है, जो टिक गया इस फेज में दोस्तों वो आगे ज़बरदस्त मालामाल इन्वेस्टर बनने वाला है, राइट। एंड बाद में जब मार्केट नॉर्मल हो जाएगा, भीड़ तो आएगी ही आएगी रिटेल इन्वेस्टर की, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगी, अभी नहीं आएगी, अभी तो सिचुएशन टफ है ना, ऐसे सिचुएशन में थोड़ी ना अच्छे प्लेयर्स, मतलब जो बोलते हैं ना टिकने वाले प्लेयर्स होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं, राइट। सो आप लोग अभी देख सकते हो दोस्तों, इतने बड़े आपको रिटर्न्स यहाँ पे मिल रहे हैं, आगे भी आप लोगों को जरूर मिलेंगे, आपने बस यहाँ पे होल्ड कंटिन्यू करना है मतलब। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें कंपनी की बैलेंस शीट, ये सारी चीज़ें मैं हमेशा दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हो चार हज़ार करोड़ का रिजर्व्स था, फिर लगभग पाँच हज़ार करोड़ का हुआ, फिर लगभग दस हज़ार करोड़ का हुआ, फिर बढ़ते बढ़ते साढ़े ग्यारह हुआ और अभी तेरह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा के रिजर्व है, बहुत ही सॉलिड रिजर्व है। देन अगर हम लोग बात करें कंपनी डेट फ्री थी, बट अभी फिलहाल कंपनी ने तीन सौ बीस सीआर का यहाँ पे कर्जा लिया है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं ये कंपनी ने अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर वो कंपनी कर्जे का सही तरीके से इस्तेमाल करेगी, तो इतना कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं है। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी देख सकते हो 95 के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, तो वो भी हम लोग को लगभग तीन सौ ढाई सौ के आसपास हम लोग को सीआर के आसपास कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी देखने को मिल रहा है। सो बैलेंस शीट भी हम लोग को क्या देखने को मिल रही है, इस कंपनी की स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रही है। देन दोस्तों मार्केट कैप की बात करें, सो लगभग ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप है दोस्तों। अभी ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी कोई बर्बाद नहीं होती है, जीरो नहीं होती है। हाँ, अनटिल अनलेस फ्रॉड कुछ गड़बड़ हो जाए तो अलग बात है, बट फिलहाल तो कंपनी बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो कंपनी का परफॉर्मेंस, यस कंपनी का अगर आप लोग पीएनएल देखोगे, ठीक है, ये देखिए दो हज़ार बारह से मैं अगर आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तब से लेके अभी तक कंपनी का नेट प्रॉफिट देख लेना, साठ था, फिर कितना हो गया? नाइन्टी फोर हुआ, कितना हुआ? फिर वन सिक्सटी, फिर दो सौ को क्रॉस किया, फिर तीन सौ बीस हुआ, फिर फोर सेवेंटी नाइन, फिर एट हंड्रेड तक चला गया, फिर नाइन हंड्रेड, फिर तेरह सौ, फिर हम लोग को हज़ार थोड़ा सा यहाँ पे डाउन देखने को मिला। क्या इसका अर्थ यह है कि यहाँ पे कंपनी बर्बाद हो गई, बहुत सारे लोगों ने बेच दिया, फिर आप देख लेना वापस चौदह सौ कम बैक किया कंपनी ने। सो, यही बात बताने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों कि यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स थोड़ा बहुत चलता है और कोई यहाँ पे बर्बादी नहीं हुई है, ये सिचुएशन बिल्कुल नॉर्मल है, ऐसा बहुत बार इसके पहले भी हम लोगों ने यहाँ पे देखा है।
एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट कंपनी है। एंड प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, क्या प्रमोटर भाग रहे हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्रमोटर खुद 75% होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। एफ I S की बात करें तो लगभग आठ साढ़े आठ परसेंट, डी I S की बात करें तो छः साढ़े छः परसेंट, पब्लिक की बात करें तो नौ साढ़े नौ परसेंट। सो बताने का मकसद क्या है, प्रमोटर भी शानदार, बैलेंस शीट भी स्ट्रांग, कंसिस्टेंसी के साथ प्रॉफिट कमाया है, कंपनी के रिटर्न का प्रोफाइल अभी मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिया, सब कुछ बढ़िया ही देखने को मिल रहा है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जिस सेक्टर में कंपनी काम कर रही है उसमें अपना बिजनेस एक्सपांड ही करते चली जा रही है, राइट। सो ये चीज़ें हम लोगों ने समझना है। अगर मैं इन कंपनीज के स्टोर की बात करूँ, शायद से बीस, बीस या 21 के आसपास के स्टोर इस क्वार्टर फोर में उन्होंने यहाँ पे ओपन किए हैं। एंड पूरे साल की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो 50 तक के स्टोर्स इन्होंने नए यहाँ पे स्टार्ट कर दिए। मतलब क्या कंपनी बिजनेस एक्सपांड कर रही है। जैसे ही दोस्तों सिचुएशन बिल्कुल थोड़ा बहुत भी नॉर्मल हो जाएगा, इस रफ्तार की तरह ये भागेगा आगे कि फिर म-, मतलब बोलते हैं ना, फिर वो भागते हुए ट्रेन पकड़ने के लिए बहुत लोग आ जाएंगे, अभी नहीं खरीदेंगे। यही सबसे बड़ी गलती होती है रिटेल इन्वेस्टर की, राइट। सो ये चीज़ समझनी है। तो ये कंपनी बिजनेस क्या करती है, तो दोस्तों इनका बिजनेस है रिटेल का। यस, एंड रिटेल का बिजनेस है एंड 2.5 लाख करोड़ का मार्केट कैप है। सो ये कौन सी कंपनी है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों। हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं एवेन्यू सुपरमार्ट डीमार्ट की। यस दोस्तों, डीमार्ट कमाल का स्टॉक है दोस्तों, बहुत ही शानदार स्टॉक है यहाँ पे एंड बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है। मुझे आज भी याद है जब डीमार्ट यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, जब यहाँ पे मतलब अगर मैं आप लोगों को मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे भी था तभी भी इसकी जो ओपनिंग थी यहाँ पे तो 90 का पीई चल रहा था, अप्रॉक्सीमेटली मैं बात कर रहा हूँ, 90 का पीई चल रहा है, राइट। सिर्फ पीई देख के डिसीजन नहीं लेना होता है दोस्तों। उसके बाद अगर मैं बात करूँ डीमार्ट का पीई, कभी भी हम लोगों को सबसे लोएस्ट लेवल 2020 क्रैश हुआ था तभी आया था समवेयर अराउंड 85 के आसपास। सो आप देख सकते हो, मतलब जो लोग इंतजार ही कर रहे थे कि पीई बहुत सस्ता होगा सस्ता होगा, वो आज भी इंतजार कर रहे हैं एंड स्टॉक यहाँ से ऑलरेडी 5 से 10 गुना बढ़ भी गया। तो इसलिए कहना चाहूँगा सिर्फ वो एक फैक्टर देखकर डिसीजन नहीं लेना होता है, पहले चेक करना होता है क्या आप उतना प्रीमियम वैल्यूएशन देने के लिए तैयार हो। सो डेफिनेटली डीमार्ट एक बहुत ही शानदार कंपनी है एंड जैसे मैंने कहा कि बहुत सारे पॉजिटिव फैक्टर हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो अच्छा ही परफॉर्मेंस ये यहाँ पे देता है। सो दोस्तों फिलहाल की अगर हम लोग बात करें तो एक साल का डेटा मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, जैसे शुरुआत में मैंने आपको दिखाया था कि आज भी 17% की होल्डिंग है, मतलब, अ, 17% के रिटर्न से जिन्होंने एक साल होल्ड किया था, नो डाउट ये रिटर्न्स कुछ ज़्यादा ही थे, बट बोलते हैं ना कि अभी भी चॉइस है, आपको निकलना है क्या तो निकल सकते हो कि रिटर्न्स आप लोगों को मिल जाएंगे, बट वो नहीं निकलेंगे, उनको पता है कि इसकी पावर क्या रहती है। एंड टॉप लेवल से देखिए दोस्तों, स्टॉक लगभग जैसे मैंने आप लोगों को बताया था 30 टू 40% डाउन है। इसका अर्थ ये नहीं कि ये बर्बाद हो गया करके, इसके पहले भी डीमार्ट 20% 25% गिरा है, राइट। जैसे मैंने कहा ना दोस्तों, ये इससे बढ़िया खूबसूरत माहौल, मतलब बोलते हैं ना माहौल बन ही नहीं सकता। ये एक्सटर्नल इशू है, पूरा मार्केट यहाँ पे हम लोग को इस तरीके की यहाँ पे अपॉर्चुनिटी दे रहा है। कितने सारे स्टॉक, मतलब मैं बहुत वीडियोस बना चुका हूँ दोस्तों और आगे भी बनाऊंगा कि इतने सारे स्टॉक सस्ते सस्ते दाम पे ऐसे ही मिल रहे हैं 30-40%। ये सिचुएशन चलती रहती है, महंगाई रहेगी, महंगाई जाएगी, ऐसा कभी नहीं रहेगा कि महंगाई हट जाएगी। इंडिया में तो कभी हो नहीं सकता, इन्फ्लेशन हमेशा रहेगा। सो इससे बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। जैसे मैंने आपको बताया कि 2008 हुआ, क्या मार्केट खत्म हुआ? तभी ऐसा लगता था। 2020 में तो लगा ही था कि दुनिया ही खत्म होगी, क्या खत्म हो गई? देख लेना 2 साल में हम लोग कहाँ से कहाँ गए। सो यही सिचुएशन रहती है दोस्तों, इसमें जो टिक गया ना वो टिक गया, पर वरना बाद में क्या तेज़ी में तो हर कोई आ जाएगा वापस खरीदने के लिए। ये गलती नहीं करनी है, आपका ट्रस्ट होना चाहिए। एंड रिटेल का बिजनेस कोई खत्म नहीं होने वाला है, इवन दो रिलायंस रिटेल भी लिस्ट हो जाए, ये कंपनी अच्छा ही परफॉर्मेंस करता है। ऐसी कोई बात नहीं होती कि एक ही कंपनी कमाती रहती है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं दोस्तों कि डीमार्ट अगर आप लोगों के पास है, एवेन्यू सुपरमार्ट अगर आपके पास है, तो आप लोग ज़रूर यहाँ पे कंटिन्यू करने का विचार कर सकते हैं, कोई डरने की जरूरत नहीं है। एंड अगर आप चाहो तो एक इंस्टॉलमेंट लगाने का भी विचार कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक टॉप लेवल से अगर आप देखोगे बहुत ही अच्छा खासा पीटा हुआ है, बहुत ही अच्छा खासा। तो ज़रूर ऐसे मौके दोस्तों नहीं मिलते। लगभग अगर मैं रफली भी बात करूँ तो 30% तो ऐसे ही देखने को मिल रहा है। सो 30% के बाद एक blue chip company, large cap ये वैसे भी देखा गया तो 2.5 लाख करोड़ का मार्केट कैप है, तो एक इंस्टॉलमेंट लगाने के लिए वैसे तो कोई भी दिक्कतें होनी नहीं चाहिए, राइट। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ से भी अगर और वो नीचे गिर जाता है, अब लेट से आधा हो जाता है, तो 50% मतलब वहाँ पे भी एक इंस्टॉलमेंट लगाओगे तो आपका एवरेज बहुत अच्छा हो जाएगा। एंड जब यहाँ पे ये मतलब अपना 52 वीक हाई या फिर पुराना लेवल को भी टच करेगा, आप प्रॉफिट में आ जाओगे, इतना ज़बरदस्त प्रॉफिट मिलेगा। बट जैसे मैंने कहा कि होल्ड करना भी आना चाहिए। सो डीमार्ट बहुत ही कमाल का कंपनी है दोस्तों, और ऐसे मौके नहीं मिलते। जैसे मैंने कहा ना, ये तो मार्केट को आपने थैंक यू बोलना चाहिए कि ऐसा सिचुएशन क्रिएट हुआ है, इसके कारण हम लोग को ये स्टॉक्स मिल रहे हैं। वरना ये देखिए पाँच पाँच साल दिख रहा है कि इधर स्टॉक एकदम पैनिक हुआ था, छोटा छोटा गिरा था, ये तो अभी कोविड के चलते 20-25% गिरा था। सो कोविड को भी थैंक्स बोल दिया, तो देख लीजिए स्टॉक वहाँ से अच्छा खासा रिटर्न दे दिया। तो ऐसे सिचुएशन के चलते ही ये स्टॉक आपको सस्ते मिलेंगे। सो इस सिचुएशन का फ़ायदा भी उठाना आना चाहिए एंड उतना मेंटली स्ट्रांग रहना चाहिए। कोई भी बिजनेस खत्म नहीं होता, कोई भी बिजनेस जीरो नहीं होता। अच्छे अच्छे स्टॉक 20 30 40% नीचे है, उसका फ़ायदा उठाओ दोस्तों। बट लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इन्वेस्ट करके रहोगे कमाल के रिटर्न्स मिलेंगे। जिन्होंने 2008 में इन्वेस्ट किया था, 2020 में इन्वेस्ट किया था, 2016 में इन्वेस्ट किया था, कमाल का पैसा छाप रहे वो। वो ए-, कोई एक दिन में नहीं छाप रहे, बट आगे जाके जब मार्केट भागा फिर उन्होंने एंजॉय किया। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो ये पसंद आया होगा। जरूर इसको स्टडी करना, ये कोई मेरा रिकमेंडेशन नहीं था, मैं ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनाते रहता हूँ। बट येस, एवेन्यू सुपरमार्ट, डीमार्ट जैसा कंपनी हम लोग को मार्केट में प्रेशर के कारण 30-40% नीचे मिल रहा है, तो आप जरूर इसको कंसिडर कर सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much. So we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।